जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है नीतीश और ये आपको देखने को मिलता है realme UI 3.0। Well Realme ने realme UI 3.0 का जो सॉफ्टवेयर अपडेट है कुछ डिवाइसेस के अंदर प्रोवाइड करवा दिया है और काफ़ी सारे यूज़र को जो अपडेट्स है वो देखने को मिल चुका है। लेकिन आप में से काफ़ी सारे यूज़र के कमेंट्स देखने को मिल रहे थे कि भाई Realme 8 के अंदर realme UI 3.0 का जो अपडेट है वो कब देखने को मिलेगा। तो आज इस वीडियो में हम लोग Realme 8 के realme UI 3.0 update के बारे में बात करेंगे, पूरी जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करेंगे और क्या-क्या फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे realme UI 3.0 के अंदर, वो सब कुछ आपको आज की इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो ओवरऑल वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी। इस टाइप की वीडियो अगर आप लोगों को फ्यूचर में और चाहिए तो नीचे आप लोगों को लाकर का बटन देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग ऑल पे प्रेस कर सकते हो। So let's begin. Literally सबसे पहले बात की जाए ऑफिशियल इंफॉर्मेशन के बारे में तो ये आप लोगों को realme UI 3.0 का ऑफिशियल अर्ली एक्सेस का जो रोड मैप है वो देखने को मिलता है। वेल यहाँ पर अगर आप लोग क्वार्टर वन चेकआउट करें तो क्वार्टर वन के अंदर Realme 8 4G and Realme 8i इन दोनों डिवाइसेस को जो अपडेट है realme UI 3.0 का वो देखने को मिलेगा। वेल ये ऑफिशियल रोड मैप देखने को मिलता है तो क्वार्टर वन जनवरी फरवरी मार्च के अंदर आपको कभी भी जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। वेल यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल डेट्स आपको देखने को नहीं मिलती, ना ही कोई मंथ देखने को मिलता है कि, कि किस मंथ को जाकर के जो अपडेट है realme UI 3.0 का वो देखने को मिलेगा। लेकिन आज हम आपके साथ Realme 8 के realme UI 3.0 के ऑफिशियल मंथ और ऑफिशियल डेट के बारे में बात करेंगे। वेल, अब बात की जाए Realme 8 के realme UI 3.0 के अपडेट के बारे में कि किस मंथ में जाकर के जो अपडेट है Realme 8 4G में वो देखने को मिल जाएगा। वेल ऑफिशियल रोड मैप के अकॉर्डिंग आप लोगों को Realme 8 4G में realme UI 3.0 का जो अपडेट है वो फरवरी मंथ के अंदर देखने को मिल जाएगा। साथ में 4 फरवरी से लेकर के 17 फरवरी के बीच में आप लोगों को जो अर्ली एक्सेस है वो भी देखने को मिल जाएंगे। बट इसके साथ आप लोगों को इतना कंफर्म कर दें कि आप लोगों को ऑफिशियल डेट देखने को नहीं मिलती, बट फिर भी 90% श्योर है कि आप लोगों को इन डेट्स में जाकर के जो अपडेट है realme UI 3.0 का वो देखने को मिल जाएगा इन Realme 8 4G। अब दोस्तों बात की जाए फीचर्स के बारे में कि realme UI 3.0 का अपडेट आने के बाद कौन-कौन से जो फीचर्स हैं वो आप लोगों को realme UI 3.0 के अंदर देखने को मिलेंगे। फिर सबसे पहला आपका डाउट था AOD customization को लेकर के, तो आप लोगों को इतना ऑफिशियल ही कंफर्म कर दूं कि आप लोगों को Realme 8 में एमोलेड स्क्रीन तो देखने को मिलती है, साथ में सुपर एमोलेड भी है, लेकिन आप लोगों को AOD customization का फीचर्स realme UI 3.0 के अंदर भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि Realme 8 Pro में जब अपडेट आया था अर्ली एक्सेस realme UI 3.0 का, उसमें भी आप लोगों को जो AOD customization का फीचर है वो देखने को नहीं मिला है। इसी के साथ सेकंड डाउट आपका देखने को मिलता था फीचर्स के रिगार्डिंग, वो रहा वॉइस चेंजर का। तो realme UI 3.0 में आप लोगों को ऑफिशियली वॉइस चेंजर का सपोर्ट देखने को मिलेगा और आप लोग उसको परमानेंटली फ्री में यूज कर सकते हो, कोई भी आप लोगों को पेड मेंबरशिप लेने की जरूरत नहीं है। तो ये जो दो डाउट थे फीचर्स के रिगार्डिंग वो आप लोगों के क्लियर होंगे और साथ में आप लोगों का जो नोटिफिकेशन पैनल है वो भी realme UI 3.0 के अंदर चेंज होगा। और ये जो फीचर्स मैंने आपके साथ शेयर किए और आपके डाउट्स क्लियर किए बिल्कुल ऑफिशियल आपको देखने को मिलते हैं। वेल जितने भी पिछले अपडेट्स आए realme UI 3.0 के जिस भी मोबाइल फोन में, उन सब में ये फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं और साथ में AOD customization आपको देखने को नहीं मिलेगी Realme 8 4G में इन realme UI 3.0 में। अब दोस्तों ये तो बात हो गई अपडेट्स के बारे में कि Realme 8 4G के अंदर realme UI 3.0 का जो अपडेट है वो कब देखने को मिलेगा और साथ में जो फीचर्स थे AOD customization आएगा कि नहीं आएगा, वॉइस चेंजर देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। वेल, इसी के साथ अगर आप लोगों को realme UI 3.0 के जो फीचर्स हैं वो यूज़ करने हैं realme UI 2.0 के अंदर, तो सिंपली जाकर के आप लोग अपनी सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कीजिए। बल सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट करने के लिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में Realme system apps update Telegram group का लिंक देखने को मिलेगा। इस ग्रुप को जाकर के आप लोगों ने ज्वाइन कर लेना है। आप लोगों को यहाँ पर daily Realme and Oppo device की जितनी भी सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट है ऑफिशियल वो सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे और साथ में प्राइवेसी का भी कोई इशू आप लोगों को इस टेलीग्राम ग्रुप में देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग जाकर के अपने सिस्टम एप्लीकेशन को बिना किसी दिक्कत से अपडेट कर सकते हो। सो फाइनली दोस्तों इतना इस वीडियो में, मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।